नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे CG SET 2023 के क्वेश्चन पेपर के Part -2 के ऊपर, जो कि आगामी UGC NET, TGT, PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्तियों के परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर को देखने के लिए आप अपने मोबाइल को इस तरीके से नहीं करें, बल्कि फुल स्क्रीन में करके इस आकार में उसे देखने का प्रयास करें, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलते हैं, बात करते हैं सीधे प्रश्नों के ऊपर। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो प्रश्न पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 51, पार्वती और मिसरानी किस उपन्यास के पात्र हैं? ऑप्शन दिया गया है मैला आंचल, राग दरबारी, देवरानी जेठानी की कहानी, दिव्या। तो इसका सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन सी, देवरानी जेठानी की कहानी उपन्यास के पात्र के तौर पर है पार्वती और मिसरानी। अगला प्रश्न है, डेरा जट्टा गांव में बसे हिंदू, मुस्लिम और सिख समुदाय के जिंदगी पर आधारित कृष्णा सोबती का एक उपन्यास है। मित्रों मर जाने, जिंदगी नामा, समय सरगम या फिर चारों के चार। यहाँ पर सवाल जो पूछा गया है डेरा जट्टा गांव के बारे में, जिसमें कि हिंदू, मुस्लिम और सिख तीन समुदायों की बात की गई। हिंदू, मुस्लिम और सिख तीनों की जिंदगी पर आधारित कृष्णा सोबती का कौन सा उपन्यास है? सही जवाब है ऑप्शन बी, जिंदगी नामा। अगला प्रश्न है, नरकुंड में बास यह किस उपन्यास का दूसरा खंड है? नरकुंड में वास उपन्यास का पहला खंड क्या रहा है, उसी पर सवाल है। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है धरती धन अपना, राग दरबारी, मुर्दहिया, मानस का हंस। सही जवाब है ऑप्शन ए, धरती धन अपना जो उपन्यास है दूसरा खंड उसका क्या है? नरकुंड में बास। ठीक है, आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा कि इस उपन्यास के उपन्यासकार कौन है, कब इसका प्रकाशन हुआ था। अगला प्रश्न है, बहुत पढ़ने लिखने से आदमी की बुद्धि कुछ ऐसी निर्बल हो जाती है कि बड़े-बड़े फिलासफर छोटी बातों में चक्कर खाने लगते हैं। उपरोक्त पद किस उपन्यास से लिया गया है? ऑप्शन दिया गया है शेखर एक जीवनी, परीक्षा गुरु, कर्मभूमि, गोदान। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट कथन जो कि आगे की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। आप भी अपना दिमाग दौड़ाना शुरू कर चुके होंगे कि आखिरकार इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन बी, परीक्षा गुरु उपन्यास से यह कथन लिया गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, सतगुरु सेवा सत्य करी माने सत्य विचार, सेवक चेला सत्य सो जो गुरु वचन निहार। उपरोक्त पद किस उपन्यास से ली गई? यानी कि जो भी पद है किस उपन्यास से लिया गया है हमें बताना है। ऑप्शन दिया गया है गोदान, झूठा सच, मैला आंचल, राग दरबारी।
सही जवाब है इसका ऑप्शन सी, मैला आंचल उपन्यास से इस पद को लिया गया। तो इसका मतलब आप देख रहे हैं कि बदलते हुए पैटर्न के आधार पर उपन्यासों में आए हुए पदों और पंक्तियों को भी, खासतौर से जो काव्य पंक्तियां हैं उनको आधार बनाते हुए क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आगे बात करते हैं अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, तमस उपन्यास को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष मिला? ऑप्शन दिया गया 1975, 1970, 1977, 1973। तमस उपन्यास को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला था? सही जवाब है ऑप्शन ए, सन 1975 ईस्वी में। हालांकि तमस उपन्यास लिखा गया था 1973 में, लेकिन इसको पुरस्कार मिला 1975 ईस्वी में। किसका उपन्यास है, इसकी विषय वस्तु क्या है, ये सभी चीजें आपके मन मस्तिष्क में आनी चाहिए। अगला प्रश्न है जो कि सुमेलित पर आधारित है, निम्नांकित उपन्यासों को उनके पात्रों के साथ सुमेलित कीजिए। उपन्यास है और पात्र है। राग दरबारी, मैला आंचल, तमस, बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास है और पात्रों का नाम दिया गया है शनिचर, लीजा, निपुणिका, डॉक्टर प्रशांत। तो इस तरीके के प्रश्नों में जो भी विकल्प आपको या फिर यहाँ पर सुमेलन आपके दिमाग में आए उसको आपको मिला लेना है। मैला आंचल मैं मिला लेता हूँ कि बी का चार हो जाएगा। राग दरबारी शनिचर इसका संबंध है, एक हो गया। तमस लीजा, इसके बाद बाणभट्ट की आत्मकथा निपुणिका। तो जो यहाँ पर ऑप्शन बन रहा है एक चार दो तीन, एक चार दो तीन हम यहाँ पर देखते हैं। सही जवाब हो गया ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, रेत समाधि उपन्यास किसकी रचना है? संजीव, रणेंद्र, मृदुला गर्ग, गीतांजलि श्री। रेत समाधि पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिला था। मैं चाहूंगा कि होमवर्क के तौर पर आप उसको कमेंट करके बताएं कि रेत समाधि पर कौन सा पुरस्कार मिला था। इस प्रश्न का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, गीतांजलि श्री। अगला प्रश्न है, बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास का केंद्रीय चरित्र बाणभट्ट का जन्म किस वंश में हुआ था? जब आप बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास को पढ़ेंगे तो पहले ही पेज पर, भूमिका के बाद पहले ही पेज पर बाणभट्ट का जन्म किस वंश में हुआ था उसकी चर्चा की गई। ऑप्शन दिया गया है वात्स्यायन वंश, गुलाम वंश, चोल वंश, पल्लव वंश। तो बाणभट्ट किस वंश का था? सही जवाब है ऑप्शन ए, वात्स्यायन वंश। ठीक है, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, वात्स्यायन अज्ञेय जो थे वो भी बाणभट्ट के ही वंश से उनका रिलेशन था। तो यहाँ पर आगे की परीक्षा के लिए जरूर आप ध्यान में रखिए कि बाणभट्ट किस वंश से था, वात्स्यायन।
अगला प्रश्न है, गोदान उपन्यास में कुल कितने प्रकरण हैं? गोदान उपन्यास पर हमने प्रैक्टिस सेट इस चैनल पर अपलोड की है, जिन्होंने भी देखा होगा या फिर शॉर्ट नोट्स देखा होगा वो तुरंत इस प्रश्न का सही जवाब बता देगा। गोदान उपन्यास कुल कितने प्रकरण में है? ऑप्शन दिया गया बत्तीस, बयालीस, चालीस, छत्तीस। हमने एक सूत्र भी दिया था कि इसका प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ छत्तीस में, इसमें कुल छत्तीस प्रकरण। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। आपको बहुत ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको गोदान उपन्यास के प्रकाशन वर्ष के आधार पर ही ध्यान में रखना है कि छत्तीस में हुआ और इसमें छत्तीस प्रकरण भी हैं। अगला प्रश्न है, और संयोग से आप देखेंगे कि ये जो प्रश्न पूछा गया है ये छत्तीसगढ़ के सेट में पूछा गया है, तो कहीं ना कहीं छत्तीस शब्द सभी में कॉमन है। अगला प्रश्न है कि दुलाई वाली कहानी में कहां से कहां तक की यात्रा की घटना को केंद्र में रखा गया है? ऑप्शन दिया गया है मिर्जापुर से इलाहाबाद, इलाहाबाद से गाजीपुर, गा-, काशी से इलाहाबाद, इलाहाबाद से काशी। तो दुलाई वाली जो कि कहानियों में पहली कहानी के दौड़ में है, इसकी लेखिका कौन है? सारी चीजें आपके दिमाग में आ रही हो। सही जवाब इसका ऑप्शन सी, काशी से इलाहाबाद का जिक्र किया गया है। दुलाई वाली कहानी में काशी से लेकर इलाहाबाद की घटना को केंद्र में रखा गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, राही कहानी में राही किस जुर्म में जेल में बंद होती है? सोना चोरी करने के जुर्म में, अनाज चोरी करने के जुर्म में, दवा चोरी करने के जुर्म में, कलम चोरी करने के जुर्म में। तो अलग-अलग जुर्मों का नाम यहाँ पर दिया गया है, हमें बताना कि आखिरकार वो सही ऑप्शन क्या है। सही जवाब है ऑप्शन बी, अनाज चोरी करने के जुर्म में उसको जेल में बंद कर दिया गया था। और कहानी में बताया गया है कि भूख की वजह से अनाज की चोरी करनी पड़ी थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कहानियों को उसके प्रकाशन वर्ष के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ कहानियां दी गई हैं, दूसरे, दूसरे तरफ प्रकाशन वर्ष है। मैं हार गई, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है, एक प्लेट सैलाब। तो देखने से लग रहा है कि किसी खास एक कहानीकार की संपूर्ण कहानी यहाँ पर दी गई है और उसी के आधार पर हमें प्रकाशन वर्ष बताना है। ठीक है, तो इसका जो आप देखेंगे, हम अगर सुमेलन करें इसका, तो मैं हार गई उन्नीस सौ सत्तावन में ये कहा, कहानी प्रकाशित हुई। इसके बाद जो दूसरा ऑप्शन है तीन निगाहों की एक तस्वीर, सही जवाब है उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक, यही सच है, यही सच है का प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में और एक प्लेट सैलाब उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। इस तरीके से आप देख रहे हैं जो इसका कूट बन रहा है कि ए का तीन, बी का चार, सी का दो और डी का एक। सही जवाब हो गया ऑप्शन सी।
आगे बात करते हैं, अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, जैनेन्द्र की कहानियों का प्रकाशन काल के अनुसार सही क्रम क्या है? जैनेन्द्र की कहानियां यहाँ पर दी गई हैं और सभी कहानियां महत्वपूर्ण हैं और आप कहीं न कहीं इनको जरूर पढ़े होंगे। वातायन, नीलम देश की राजकन्या, एक रात, फांसी। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए कहानी नीलम देश की राजकन्या, इसका शीर्षक बड़ा है और कई बार पूछ लिया जाता है कि ये किस विधा में है, तो इस प्रश्न के माध्यम से आप जान गए कि कहानी है किसकी है, जैनेन्द्र की है। लेकिन इसका क्रम जो है वो कौन सा सही है हमें बताना है। ठीक है, आप अपना दिमाग दौड़ाना शुरू कर चुके होंगे कि आखिरकार इसमें कौन सा क्रम सही है। सही जवाब है ऑप्शन डी, फांसी, वातायन, एक रात, नीलम देश की राजकन्या। फांसी का प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ उनतीस, वातायन का प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ इकतीस, एक रात कहानी का प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ पैंतीस और नीलम देश की राजकन्या आगे के लिए जरूर ध्यान में रखें उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अपना अपना भाग्य कहानी के लेखक अपने मित्र के साथ कहाँ बैठा रहता है? अपना अपना भाग्य जो कि जैनेन्द्र की कहानी है, यहाँ पर पूछा गया कि जो लेखक है अपने मित्र के साथ कहाँ बैठा रहता है। ऑप्शन दिया गया रायपुर के किसी सड़क पर, इलाहाबाद के किसी सड़क पर, हरिद्वार के किसी सड़क पर, नैनी नैनीताल के किसी सड़क पर। तो सही जवाब हो गया यहाँ पर ऑप्शन डी, नैनीताल के किसी सड़क पर वो बैठा हुआ या फिर वहां पर बैठकर रहता था और अपने मित्र से बातचीत करता था। अगला प्रश्न है कि परिंदे कहानी की नायिका लतिका किस स्कूल में शिक्षिका है? ऑप्शन दिया गया कोलकाता के कॉन्वेंट स्कूल में, मध्य प्रदेश के कॉन्वेंट स्कूल में, नागपुर के पब्लिक स्कूल में, कुमायूं के कॉन्वेंट स्कूल में। सही जवाब है ऑप्शन डी, कुमायूं के कॉन्वेंट स्कूल में शिक्षिका के तौर पर है लतिका। किस कहानी से है? परिंदे। परिंदे कहानी को हिंदी में नई कहानी के प्रथम कहानी के तौर पर माना जाता है और किसने माना है, ये सभी तथ्य आप अपने दिमाग में रखे होंगे। बिल्कुल कई विद्यार्थियों के दिमाग में तथ्य उमड़ते घुमड़ते हुए जरूर आ रहे होंगे। अगला प्रश्न है, चीफ की दावत में चीफ किसके घर दावत पर जाता है? चीफ की दावत कहानी जो कि वृद्धों की उपेक्षा पर आधारित है और ये आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ के बीए के पाठ्यक्रम में इस कहानी को रखा गया है। जब मैं वहां पर बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर काम कर रहा था तो इस कहानी को हमने काफी दिल से पढ़ाया हुआ था। जो भी विद्यार्थी मुझसे बीए में पढ़े होंगे, अगर यहाँ पर जुड़े होंगे तो बातें याद आ गई होंगी। मैं बार बार उन लोगों को बताता था कि श्यामनाथ शामनाथ, ठीक है, उन लोगों को मैंने रटा दिया था कि शामनाथ इस कहानी का पात्र है, न कि श्यामनाथ। आप देख रहे हैं कुछ प्रश्न भी वैसे ही बनाया गया, हालांकि यहाँ पर श्यामानाथ लिखा हुआ है, लेकिन श्यामनाथ और शामनाथ होता तो बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते। तो ये तो रही छत्तीसगढ़ के विद्यार्थियों के हवाले से मेरी यादें, लेकिन अब हमारे सारे विद्यार्थी बहुत ज़्यादा हो गए हैं।
पूरे भारतवर्ष से लोग जुड़े हुए हैं, तो अलग-अलग परीक्षाओं में अगर आप शामिल होते हैं तो इन छोटी-छोटी चीजों को जरूर आप ध्यान में रखें कि पात्रों का सही नाम क्या है। सही जवाब हो गया ऑप्शन बी, शामनाथ के घर चीफ दावत पर आते हैं और क्या-क्या उस कहानी बड़ी जबरदस्त तरीके की है, जरूर आप समय निकालकर पढ़िए। अगला प्रश्न है, गफूर ने कहा आप बेफिक्र रहें पेक्टस, मैं अपने मकान यानी पत्नी को भी भेज दूंगा खिदमत के लिए, किस कहानी की उक्ति है? ऑप्शन दिया गया है राही, राजा निर्वंशिया। यहां पर मैंने देखा कि सीजी में काफी स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, तो आगे जरूर एक्सपर्ट्स या फिर जो भी प्रिंटिंग प्रेस है वो इस चीज को ध्यान में रखेगा, क्योंकि जानते हैं कि छोटी-छोटी मात्रात्मक त्रुटियों के आधार पर भी विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत उत्तर देकर आते हैं। इस प्रश्न का जो सही जवाब है ऑप्शन डी। ऑप्शन दिया गया था राही, राजा निर्वंशिया, कानों में कंगना, इंस्पेक्टर मातादीन चांद पर। सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है यहाँ पर आप देखेंगे स्पेलिंग मिस्टेक्स जारी है। गैंग्रीन, गैंग्रीन कहानी में मालती के पति का नाम यहाँ पर होना चाहिए था, क्या था? ऑप्शन है रामेश्वर, सोमेश्वर, कामेश्वर, महेश्वर। मालती के पति का नाम यहाँ पर होना चाहिए, इस पे आप क्लेम कर सकते हैं। जो भी विद्यार्थी छत्तीसगढ़ सेट में बैठे हुए थे वो इस प्रश्न को क्लेम में डाल सकते हैं, आपत्ति लगा सकते हैं। यहाँ पर पति होना चाहिए, ठीक है। सही जवाब हो गया ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है जो कि मात्रात्मक त्रुटि से ही प्रभावित है, कोसी का घटवार। कोसी शब्द इस तरीके से कहानी में लिखा गया है, कोसी का घटवार कहानी में गुसाई कितना आटा लक्ष्मा के आटे में मिला देता है। जब आप कहानी पढ़ेंगे शेखर जोशी की कोसी का घटवार, तो इसमें गुसाई और लक्ष्मा के प्रेम का वर्णन किया गया है, जो एक दूसरे से पिछले पंद्रह वर्षों से परिचित थे। हालांकि गुसाई चला जाता है लेकिन लक्ष्मा वहीं रहती है, बाद में इन सबकी मुलाकात होती है। गुसाई अपने गुसाई जो कि आटा चक्की चलाता है वहां पर लक्ष्मा जाती है, कितना आटा मिला देता है, यहां पर सवाल पूछा गया है। ऑप्शन दिया गया है पांच सेर आटा, एक सेर आटा, तीन सेर आटा, दो ढाई सेर आटा। सही जवाब है ऑप्शन डी, दो ढाई सेर आटा मिला देता है। बड़ा ही सूक्ष्म तरीके से सवाल पूछा गया है। जब तक आप कहानी को बेहतरीन ढंग से नहीं पढ़ेंगे शायद इस प्रश्न का जवाब दे पाएंगे। अगला प्रश्न है, महाभोज नाटक में जिस गांव में घटना घटित होने का उल्लेख किया गया है उसका नाम है सरोहा, कलछी, रामपुर, अकोला। महाभोज नाटक में कौन सा गांव है? सही जवाब है ऑप्शन ए सरोहा गांव। ठीक है, अकोला का भी संबंध है, आप कमेंट करके होमवर्क नंबर दो बताएंगे कि अकोला मनु भंडारी ने अपने किस रचना में इस गांव का जिक्र किया हुआ है। अकोला का संबंध मनु भंडारी से है। यहाँ पर महाभोज में जिस गांव का उल्लेख किया गया है वो है सरोहा गांव।
अगला प्रश्न है, यह नाटक हमारी स्वाधीनता की तलछट का चित्र है, वह तलछट जो समय बीतने के साथ गहरी होती गई है। यह कथन किस नाटककार द्वारा अपने नाटक के संबंध में कहा गया है? ऑप्शन दिया गया है सरसर दयाल सक्सेना बकरी, मनु भंडारी महाभोज, शंकर शेष एक और द्रोणाचार्य, धर्मवीर भारती अंधायुग। तो ये बात किसने किस नाटक में कही हुई है हमें बताना है। सही जवाब है ऑप्शन ए, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने अपने बकरी नाटक में इस बात को कहा है। अगला प्रश्न है जो कि पूछा जा रहा है, रामगुप्त ध्रुव स्वामिनी को किसे उपहार में देने के लिए तैयार हो जाता है? ऑप्शन दिया गया है शिखर स्वामी, शकराज, यमनराज, चंद्रगुप्त। रामगुप्त ध्रुव स्वामिनी को किसे उपहार में, इसी में लिखा गया है कि जो स्त्री है वो उपहार की वस्तु नहीं है, और बड़ा ही महत्वपूर्ण ये पूरा पैराग्राफ है अगर आपने ध्रुवस्वामिनी नाटक को पढ़ा होगा। सही जवाब है ऑप्शन बी शकराज को। अगला प्रश्न है कि अंधेर नगरी के किस दृश्य में बाजार का चित्रण हुआ है? अंधेर नगरी को हमने line by line UGC NET के दौरान पढ़ाई थी। आप देखेंगे कि जो भी इस चैनल पर चीजें बताई जाती हैं, पढ़ाई जाती हैं, सिखाई जाती हैं या फिर आपको मोटिवेशन के तौर पर प्रस्तुत की जाती हैं, इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कि कहीं भी किसी भी एग्जाम में काम में आ सकती हैं। सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, दूसरे अंक का जो दृश्य है वो बाजार का, ठीक है। दूसरा दृश्य जो है, सॉरी, दूसरा दृश्य बाजार का दृश्य है। अगला प्रश्न है, यह कटु अनास्था भी अपने चरणों में स्वीकार करो, आस्था तुम लेते हो, लेगा अनास्था कौन? यह कथन अंधा युग के किस पात्र का है? संजय, याचक, विदुर, अश्वत्थामा। तो ये बात किसने कही? सही जवाब है ऑप्शन सी, विदुर ने इस बात को कही है कि यह कटु अनास्था भी अपने चरणों में स्वीकार करो, आस्था तुम लेते हो, लेगा अनास्था कौन? आस्था अनास्था की बात अंधायुग में कही गई है और किसने कहा है? विदुर ने कहा। अगला प्रश्न है, पूछा गया कि राजनीति और साहित्य की टकराहट तथा राजसत्ता बनाम सृजनात्मकता किस नाटक की केंद्रीय विषय वस्तु है? बड़ा ही महत्वपूर्ण नाटक है। ऑप्शन दिया गया सिंदूर की होली, आषाढ़ का एक दिन, महाभोज, अंधायुग। राजनीति और साहित्य की टकराहट के साथ ही राजसत्ता और सृजनात्मकता का जो द्वंद्व है वो किस नाटक में है? सही जवाब है ऑप्शन बी, आषाढ़ का एक दिन। जो भी विद्यार्थी जेएनयू में विद्यार्थी इस समय एमए के होंगे, उसमें कई बार सेमिनार और टर्म पेपर लिखने के लिए जो भी हमारे टीचर हुआ करते थे उस जमाने में, प्रोफेसर रमन प्रसाद सिन्हा, और उन्होंने राजसत्ता बनाम सृजनात्मकता पे हम लोगों को टर्म सेमिनार पेपर दिया हुआ था। अभी भी हो सकता है यह प्रश्न जारी हो, तो कहीं ना कहीं प्रश्नों के माध्यम से ही एग्जाम में कुछ प्रश्न दिखाई पड़ जाते हैं और तुरंत वो दिन भी याद आ जाता है। आषाढ़ का एक दिन, कालिदास के हवाले से ही बात की गई हुई है। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, दो आदमी जितना ज्यादा साथ रहें, एक हवा में सांस लें, उतना ही ज्यादा अपने को एक दूसरे से अजनबी महसूस करें। कथन आधे अधूरे नाटक के किस पात्र का है? बड़ी बात यहाँ पर कही जा रही है कि दो आदमी जितना ज्यादा साथ रहें, एक हवा में सांस लें, उतना ही ज्यादा अपने को एक दूसरे से अजनबी महसूस करें, जिससे कि संबंधों में हमेशा ताजगी महसूस होती रहे। किस पात्र का एक कथन है? ऑप्शन दिया गया है स्त्री, पुरुष, बड़ी लड़की, छोटी लड़की। सही जवाब हो गया ऑप्शन सी, बड़ी लड़की का ये कथन है आधे अधूरे से। किसका नाटक है, कब प्रकाशित हुआ था, ये सारी चीजें आप अपने दिमाग में जरूर रखे होंगे। तो प्रिय विद्यार्थियों, हमने Part -2 में, अ, 27 प्रश्नों पर लगभग चर्चा की है। आगे के जो भी प्रश्न बच रहे हैं Part -3 में हम लेकर जल्दी ही हाजिर होंगे। आप सभी कमेंट्स कर कर जरूर बताइए कि जो भी इस वीडियोज में क्वेश्चन पेपर या फिर प्रश्नों पर हमने बात की उसमें से आपके कितने प्रश्न सही हुए। एक तरीके से हम देखें तो लगभग हमने 77 प्रश्नों पर आप सभी से विचार कर लिया है। CG SET के अनुसार 100 में 77। आप बताइए कि इसमें आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं टोटल, अगर 77 की बात करें तो ठीक है। अगर इसमें आपके 60 से 65 प्रश्न सही हो रहे हैं तो आप बहुत ही अच्छे पोजीशन में हैं, सेफ जोन में, ठीक है। क्योंकि प्रश्न बहुत कठिन भी नहीं था, बहुत इजी भी नहीं था, बीच का था, टेक्निकल कुछ कुछ इसमें सवाल रहे हैं। आगे हम अगले पार्ट पर बात करेंगे, तब तक के लिए आप सभी से विदा लेते हैं। नमस्कार।